हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ फटाफट से बनने वाला इजी सा ब्रेकफास्ट ब्रेड के सैंडविच, और वही रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। मैं यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं, टमाटर और प्याज से सैंडविच बना रही हूँ और फटाफट से बन जाते हैं, खाने में टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ले ली है ब्राउन ब्रेड, बड़े साइज़ वाली। ये मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट ली है प्याज, बारीक बारीक टमाटर काट लिया है और एक काट लिया इसमें बिल्कुल बारीक बारीक हरी मिर्च। ये ले ली है मैंने मेयोनीज़। तो सबसे पहले मैंने एक कटोरा ले लिया है। कटोरे में सबसे पहले डाल दूंगी प्याज, टमाटर। अब मसाले ऐड कर देंगे। थोड़ा सा डाल देंगे नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर और डाल देंगे इसमें मेयोनीज़। मेयोनीज़ आप अपने पसंद के अनुसार डालिए, जितनी आपको पसंद है। अगर मेयोनीज़ नहीं है तो आप दूध की मलाई भी यूज कर सकते हैं। फ्रेश दूध की मलाई जो घर में निकालते हैं हम, वो भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करके इसका एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो अब हम ब्रेड में इसको लगा लेंगे। तो ये मैंने ब्रेड ले ली है, इसके ऊपर इस तरीके से इसे लगा लेना है। ये डाल दिया मैंने थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अब दूसरा ब्रेड लगा देंगे ऊपर से। इसी तरीके से हम अपने सैंडविच तैयार कर लेंगे। अब सेकने के लिए मैंने तवा ले लिया है। तवे पर थोड़ा सा लगा दूंगी घी। अब इस पर हम अपने दोनों सैंडविच रख देंगे इस तरीके से। तवा हमारा यहाँ पर बड़ा है तो इस पर दोनों एक साथ आ जाएंगे, तो हम दोनों को एक साथ ही सेक लेंगे। अब मीडियम फ्लेम पर इसे एक तरफ से सेकने के बाद पलट कर दूसरी तरफ से सेक लेना है। यहाँ पर मैं दूसरी साइड भी घी लगा देती हूँ थोड़ा सा। अगर आप बटर यूज करते हैं तो आप बटर भी लगा सकते हैं। अब ये मैंने दूसरी तरफ से पलट दिए हैं। जब इस तरीके से आप सैंडविच बनाएंगे तो फटाफट से बन जाएंगे। ना ही कुछ उबालने का झंझट है, आलू उबालने का किसी भी चीज़ का नहीं। फटाफट से जब कुछ समझ ना आए तो टमाटर प्याज उठाइए, काटिए, फटाफट से ब्रेकफास्ट रेडी। तो ये हमारा आज का ब्रेकफास्ट रेडी है। अब मैं गर्मा गर्म चाकू की हेल्प से दो पीस में कट करके सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। तो आप सभी को आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए एकदम बढ़िया से सैंडविच हमारे तैयार हो गए हैं। तो चलिए मैं करती हूँ फटाफट से ब्रेकफास्ट, आप भी ट्राई कीजिए और कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Bye bye, thank you so much.